नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। जी हाँ दोस्तों, Bihar board 12th का रिजल्ट आ चुका है, साइंस आर्ट्स कॉमर्स आपको पता होगा। लेकिन जो बच्चे फेल हो चुके हैं, जिनका क्रॉस लग गया है एक सब्जेक्ट में, दो सब्जेक्ट में या तीन सब्जेक्ट में, उसके लिए form भरा जा रहा है। जो कंपार्टमेंट का उसका डेट निर्धारित हो चुका है। आज से आप अपना form भर सकते हैं कंपार्टमेंट के लिए और scrutiny भी कर सकते हैं। scrutiny का मतलब ये होता है जिन बच्चों को अपने मार्क्स के ऊपर संतुष्टि नहीं है, उनको बिलीव नहीं है कि इतना मेरा मार्क्स कम आ सकता है, वो अपना कंप्लेन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको मैं पूरा न्यूज़ क्या है मैं बताने जा रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो लाइक करें और लाल बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि सरकारी नौकरी की नई सूचना और Bihar board से जुड़ी सारी जानकारी आपको सबसे पहले मेरे चैनल मिले मिले मेरे चैनल पर। ठीक है जी हाँ दोस्तों, देखिए आपको यहाँ पे लिखा हुआ दिख रहा होगा Bihar board 12th रिजल्ट 2019 3 अप्रैल से scrutiny के लिए आवेदन कर सकते हैं। ये इसके लिए साइट दी गई है B S E B inter D U dot in. ठीक है दोस्तों, चलिए मैं आपको पूरा न्यूज़ दिखा रहा हूँ। न्यूज़ क्या है देखिए, यहाँ पे क्लियरली लिखा गया है Bihar board intermediate twelfth scrutiny 2019। Bihar board ने ट्वेल्थ यानी कि इंटरमीडिएट बारहवीं यानी कि इंटरमीडिएट रिजल्ट घोषित करने के बाद, यहाँ पे देखिए लिखा गया घोषित करने के बाद 3 अप्रैल से scrutiny की प्रक्रिया शुरू सॉरी प्रक्रिया शुरू प्रक्रिया भी शुरू करने जा रहा है। ऐसे उम्मीदवार जो अपने मार्क्स से असंतुष्ट हैं वह 3 अप्रैल से 12 अप्रैल 2019 के बीच scrutiny के लिए आवेदन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे क्लियरली लिखा गया है कि जो उम्मीदवार, जो स्टूडेंट अपने मार्क्स से असंतुष्ट है, मतलब सेटिस्फाइड नहीं है, वो 3 तारीख से लेके 12 अप्रैल तक, यानी कि 3 अप्रैल से, यानी कि आज से लेके 12 अप्रैल के बीच में आप अपने scrutiny के लिए, यहाँ पे देखिए scrutiny के लिए आवेदन कर सकते हैं। उम्मीदवार W W dot B S E B I N T R E D U dot in पे आप जाके आवेदन कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा गया जाकर इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। प्रत्येक विषय के लिए उम्मीदवार को 70 रुपये का भुगतान करना होगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों क्लियरली लिखा गया है कि एक सब्जेक्ट के लिए यानी कि वन सब्जेक्ट के लिए आपको 70 रुपये देना होगा। एक form को अप्लाई करने के लिए scrutiny में आपको 70 रुपया देना होगा फ़ी, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं scrutiny के लिए। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे ये भी लिखा गया है उम्मीदवारों को डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट, यहाँ पे लिखा गया है देखिए W W dot B S E B inter D U dot in पर जा करके अप्लाई फॉर scrutiny के लिंक पर क्लिक करना होगा। जी दोस्तों, आपको क्लियरली यहाँ पे लिखा गया है, ये जो साइट दी गई है इस साइट पे ओपन करने के बाद आपको अप्लाई फॉर scrutiny के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। उसमें ऑप्शन जाने के बाद आप क्लिक करेंगे तो आपको लिंक ओपन हो जाएगा। आगे देखिए और क्या लिखा गया, कंपार्टमेंट परीक्षा। ऐसे उम्मीदवार जो एक या दो से विषय में, एक या दो विषय में फेल हैं, उनके लिए Bihar board, उनके लिए बोर्ड अप्रैल माह में ही कंपार्टमेंट की परीक्षा आयोजित करेगा। जी हाँ दोस्तों, जो फेल हो चुके हैं बच्चे एक दो सब्जेक्ट में, एक सब्जेक्ट या फिर दो सब्जेक्ट में जो लोग बच्चे फेल हो चुके हैं उनका जो compartmental exam होगा वो बोर्ड अप्रैल माह में ही, देखिए यहाँ पे क्लियर लिखा गया, अप्रैल माह में ही कंपार्टमेंट कंपार्टमेंट की परीक्षा आयोजित करेगा। यहाँ पे और क्या लिखा गया है, कंपार्टमेंट परीक्षा के लिए उम्मीदवार 5 अप्रैल से 10 अप्रैल के बीच form भर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जो कंपार्टमेंट कंपार्टमेंट परीक्षा होता है, जिनका एक या दो सब्जेक्ट में फेल हो गए हैं जो बच्चे, वो भर सकते हैं, उसको पास करके अपना रिजल्ट ले सकते हैं। बीए में, बीएससी में, बीकॉम में एडमिशन करवा सकते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी में, उसके लिए scrutiny परीक्षा होती है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे क्लियरली लिखा गया है उम्मीदवार पाँच अप्रैल से लेके दस अप्रैल के बीच form को अप्लाई कर सकते हैं, form भर सकते हैं। और लिखा गया है रिजल्ट मई माह के अंतिम सप्ताह में जारी किया जाएगा ताकि उम्मीदवार को उच्च शिक्षा के लिए आवेदन करने में कोई दिक्कत ना हो। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे क्लियरली लिखा गया है आपको जो रिजल्ट मिलेगा scrutiny का, ठीक है, scrutiny का जो रिजल्ट मिलेगा आपको मई मंथ में मिलेगा। ठीक है, मई मंथ में आपको यहाँ पे लिखा गया है रिजल्ट मई माह के अंतिम सप्ताह में जारी किया जाएगा ताकि उम्मीदवार को उच्च शिक्षा लेने में कोई दिक्कत ना हो। बीए, ठीक है दोस्तों, बी बीए या फिर बीएससी या फिर बीकॉम या फिर जो भी आप डिग्री लेना चाहते हैं हायर जो ग्रेजुएशन में आता है, उसके लिए आपको scrutiny का एग्ज़ाम दिया जाता है देने के लिए। पाँच अप्रैल से दस अप्रैल के बीच में आप form को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे मई माह में आपका रिजल्ट आ जाएगा अंतिम सप्ताह में, ताकि आप बीए, बीएससी, बीकॉम कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये पूरी न्यूज़ है, देख लीजिए, ये न्यूज़ आ चुका है। ठीक है दोस्तों, ये पूरा न्यूज़ रहा, देख लीजिए यहाँ पे लिखा गया है आप तीन अप्रैल से scrutiny के लिए आवेदन कर सकते हैं और पाँच अप्रैल से दस अप्रैल के बीच में आप कंपार्टमेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका एक दो विषय में क्रॉस लगा हुआ है तो वन या दो, वन या टू या थ्री विषय में आपका क्रॉस लगा हुआ है तो आप कंपार्टमेंट के लिए एग्जाम दे सकते हैं, ओनली टू विषय के लिए। यहाँ पे लिखा गया ऐसे उम्मीदवार जो दो या जो एक या दो, एक या दो विषय में फेल हो, यहाँ पे क्लियरली लिखा गया है एक या दो विषय में जो फेल हैं वो कंपार्टमेंट एग्जाम दे सकते हैं, दो से अधिक नहीं दे सकते हैं दोस्तों। और इसका डेट जो है पाँच अप्रैल से दस अप्रैल के बीच में आप form को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे ये क्लियरली लिखा गया है कि आप scrutiny जो देंगे उसके लिए सत्तर रुपये आपको पे करना होगा प्रत्येक विषय के लिए। यहाँ पे लिखा गया है प्रत्येक विषय के लिए सत्तर रुपये भुगतान करना होगा आपको एक विषय के लिए scrutiny में। उसका डेट देख लीजिए कब तक, कब से कब तक है, मैंने आपको बता दिया है। scrutiny के लिए जो डेट है देख लीजिए यहाँ पे तीन अप्रैल से बारह अप्रैल तक आप अप्लाई कर सकते हैं scrutiny के लिए। ठीक है दोस्तों, ये पूरी न्यूज़ रहा। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ऐसे ही वास्तविक जानकारी पाने के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद, फिर मिलेंगे नई वीडियो में नए न्यूज़ के साथ।